Tahir Gora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं Haleema Sadia आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आप TAG TV के यूट्यूब चैनल को Subscribe कीजिए और डोनेट के बटन को क्लिक करके हमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। चलिए अब इस तरफ आते हैं कि सीएनएन के हालिया पोल्स के मुताबिक कमाला हैरिस और ट्रंप का मुकाबला नेक टू नेक है, तो अब आप इन पोल्स पर क्या अपनी राय दीजिए।
देखिए, सीएनएन के पोल्स आज ही सामने आए, उन्होंने एक पॉइंट कमाला को आगे दिखाया है, जो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती। अब जब सीएनएन दिखाएगा एक पॉइंट आगे तो वैसे भी वो मशकूक होगी बात, इसलिए कि सीएनएन तो शुरू दिन से सदर ट्रंप के ख़िलाफ़ है और डेमोक्रेट्स के हक़ में है, तो वो तो दिखाएगा नहीं, क्योंकि जो इस वक्त कंजर्वेटिव मीडिया के पोल्स हैं वो सदर ट्रंप को एक या दो पॉइंट आगे दिखा रहे हैं। ये बात सीएनएन की ठीक है, सबकी ठीक है कि दोनों का मुकाबला नेक टू नेक है। अब सीएनएन ने आज ये तबसरा किया है कि अगर दोनों का मुकाबला नेक टू नेक है, दोनों का मैच फंसा हुआ है, इतने करीब हैं दोनों, तो वो सीएनएन भी ये बात मान रहा है। वो ये कह रहा है, इसका मतलब ये है कि अमेरिकन अवाम ने किसी लीडर को अभी तक ज़हनी तौर पर चुना नहीं है। यानी वो ये कहना चाह रहा है कि अगर चुना होता अमेरिकन अवाम ने तो वो लीड में फ़र्क होता, कोई आठ दस पॉइंट का फ़र्क होता, पता चलता कि अवाम ने
Half and like people are like ये भी ठीक है और ऐसे भी हो जाए तो भी ठीक, like they are not very enthusiastic about having certain results out of it.
ये भी, और दूसरा ये भी लोग सोचते हैं कि भाई इन दोनों में कोई इतना फ़र्क तो है नहीं, ठीक है। तो ये ज़्यादा जो है ना मेरी राय के मुताबिक परेशान कुन बात है कमाला हैरिस के लिए, क्योंकि सदर बाइडन ने कुर्बानी दी, कुर्बानी का बकरा बने, उन्होंने कहा जी मैं अगला इलेक्शन नहीं लड़ूंगा, मैं कमाला को नॉमिनी बनाता हूँ। तो कमाला को फुल फोर्स लिबरल मीडिया ने भी दी और बिजनेसमैन ने भी दी, तो इसके बावजूद कमाला ट्रंप से आगे नहीं निकल सकी अभी तक के पोल्स के मुताबिक। और मुझे लगता भी नहीं है कि इलेक्शन के दिन तक वो निकल सकेगी। मुझे आज यही इम्कान लगता है कि अगर ये इलेक्शन मैनूवरिंग के बगैर ठीक ठाक तरीके से हो गए तो ट्रंप शायद जीत जाएंगे, क्योंकि ट्रंप ने अभी रिसेंटली कहा है कि अगर वो ये इलेक्शन ना जीत सके तो फिर वो पॉलिटिक्स को खैरबाद कह देंगे, अगला इलेक्शन वो नहीं लड़ेंगे। ये उन्होंने कहा है। ये पॉलिटिशियन अपने या अप, अपने पॉइंट ऑफ व्यू से मुकर भी सकते हैं लेकिन ये स्टेटमेंट बड़ी लॉजिकल भी लगती है कि already he is touching eighty ठीक है ना?
स्टेटमेंट्स देते रहते हैं अपने। हाँ इस वक्त ये भी तो बहुत बड़ी बहस है पूरी दुनिया में कि जो यूथ आ रहा है और जो बहुत बड़ा ड्रास्टिक चेंज है दुनिया में एआई और पॉलिटिकल रियलिटीज़, जियोग्राफिकल रियलिटीज़ के साथ, तो उसकी वजह से भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं।
जी।
आज का बिला तकल्लुफ़ शो Tahir Gora और मेरे साथ देखने का बहुत शुक्रिया। आप हमारे TAG TV के यूट्यूब चैनल को Subscribe कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को दबाकर आप पेट्रियन, PayPal या क्रेडिट कार्ड के जरिए डोनेट कर सकते हैं। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.